नमस्ते दोस्तों मैंन कुरारिये आप सब का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल सद्के सनातनिये तो दोस्तों आज हम इससे पहले की बात को आगे बढ़ाएं आप सब के लिए एक प्रश्ण है और यह प्रश्ण मेरा नहीं है यह प्रश्ण मेरे छोटे भाई का है और प्रश्ण यह है कि नौर्थ से लेकर साउट तक एक कथा प्रचलित है जो हम करते हैं सत्य नारायन वरत कथा तो उसका प्रश्ण ये है कि सत्य नाराण वर्त कथा में वर्त की कथा काउंसी है में तुसे उसका एक क्वेशन ये बनता है कि लकड हारा कथा सुनता है फिर अपने घर आता है कथा करता है फिर वो पैसे वाला बनता है फिर कलावती कथा करती है लिलावती कथा करती है और फिर सब मिलकर के लिलावती कलावती और कलावती के पिदाजी कलावती के पती इस सब मिलकर एक कथा करते हैं तो where is the story मतलब वो कथा कौन सी है जिसको वो करते हैं क्योंकि यह है तो करने का फल उसमें बताया गया है करने का फल और ना करने का फल इस पूरी कथा में बताया गया है तो उसने कहा कि यह जो प्रतिफल उनको प्राप्त हुआ है वो हमको तब प्राप्त होगा जब हम वो कथा करेंगे जो एक्चुल में कलावती ने की थी तो अगर किसी के पास वो कथा हो तो वो मुझे भेजने का कष्ट करे करपा करे और उसमें जितने भी एक्सपेंस होगा मैं उनको भेजूंगा और यहां से हम अगली बात अपनी शुरू करते हैं अगली बात यह है कि पिछला जो हमारा चैप्टर जो चला हुआ था चैप्टर में हमारी बात हुई थी जाकिर नाइक के विशे में और जाकिर नाइक और हिंदुस्तान के अंदर अभी भी उसका फैला हुआ नेटवर्क उसके विशे में हमारी बातचीत हुई थी तो इस पूरे नेटवर्क को जो पूरा सपोर्ट है वो भी मार्मी का भी है और वाम्पंथियों का भी है और कही न कहीं इसमें Christianity का भी पूरा पूरा योगदान है तो उसके साथी साथ हमारी बाद चली थी कि दशम अवतार तो दशम अवतार पे भी मेरा खुद का एक कोशन ये बनता है कि जब हम कहते हैं कि सत्य यूग में सत्य का यूग था और उसमें पाप बहुत कम था फिर दूसरा जो यूग होता है वो द्वापर होता है तीसरा यूग जो होता है त्रेता होता है और चतुर्थ यो यूग बताया गया था वो है कली यूग तो थोड़ा सा जहल मौल यहां भी है कुछ लोग सत्यूग, त्रेता यूग, द्वापर यूग और फिर कल्यूग मानते हैं लेकिन एक्चुलिटी अगर उनको देखा जाये तो सत्यूग, फिर द्वापर दूसरा यूग, त्रेता त्ीसरा यूग और चौथा कल्यूग इस प्रकार से ही मानते हैं तो अब हम करते हैं केटेग्राइजिशन के उपर बात, अवतार हुए किस तरीके से सबसे परतम हुए, मतस्य अवतार, उसके बाद में हुए कच्छाप अवतार, उसके बाद में हुए वराहा अवतार, और वराहा अवतार के बाद में फिर हुए नरस्यम अवतार, और ये परीबन 4-5 अवतार वो सत्यूग भगवे हिंदू माइथोलोजी ये मानती है कि जब जब बहुत ज़्यादा पाप बढ़ जाता है और जब जब धर्म की हानी होती है सादू संतों का नश्ट होना शुरू हो जाता है तो उस समय विश्णु भगवान अवतार लेते हैं और द दूसरा यूग यानि के दौपर और दौपर में सिर्फ दो अवतार होते हैं और उन दो अवतार को बोलते हैं राम और परशुराम और फिर तरेता यूग वहां सिर्फ श्रीकृष्ण का अवतार बताया गया है और फिर बताया गया है कि कल यूग में एक बुद्ध को अव लगता है कि बुद्ध हमारे नवम अवतार थे मैं सिर्फ पूछना चाहता हूँ कि क्या आप लोगों को लगता है कि क्या बुद्ध हमारे नवम अवतार थे अगर वो हमारे नवम अवतार थे तो आज 80% हिंदू बुद्ध को क्यों नहीं मानता है आज बौध धर्म को एडी चोटी का जोर क्यों लगाना पड़ रहा है हिंदुस्तान में फैलने के लिए क्या हम अपने भगवान विश्णु को नहीं मानते क्या हम अपने भगवान विश्णु के आदेश को नहीं मानते क्या हम उनके आदेश को नकार सकते हैं या फिर इसके पीछे कोई कपोई कल्पित कथा हो सकती है ये विचार करने की बात है आज बुद्ध धर्म को फैलने के लिए मैं यहां दिल्ली में रहता हूँ कहीं सारे मुझे लोग मिले हैं जिन्होंने बताया कि बुद्धिस्म के जो लोग हैं वो पैसे के लालच दे दे कर बुद्ध बना रहे हैं मतलब Christianity का जो तरीका था वो आज बुद्ध लोग अपना रहे हैं तो क्या हम भगवान विश्नु को मानने वाल लोग अपनी स्वा इच्छा से बुद्ध धर्म को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं हम आज भी क्यों श्री राम और श्री कश्न पर पड़े हुए है चलिए सब के सब मिलते हैं और बॉद्ध धर्म को स्वीकार करते है उधर जाकिर नईक और प्रमोद कृष्णम ने ये सिद्ध ही कर दिया है कि बॉद्ध के अबाद में जो कल की अवतार होना था वो मुहम्मद साहब के रूप में पैदा हो चुके हैं तो सब के सब इस्लामिस्ट क्यों ने बन जाते ये हमारा दोगलापन है मैं साफ कहता हूँ ये हमारा दोगलापन है और इस दोगले बन से हमको बाहर निकलना पड़े सत्यूग में हम पांच अवतार कर देते हैं उसके बाद सिर्फ हम दो अवतार पैदा करते हैं हमारी मर्जी है हम जब अवतार पैदा कर देते हैं जब मर्जी होती है जब कर देते हैं जब मर्जी नहीं होते तब अवतार पैदा ही नहीं करते हैं पांच अवतार की अवश्टा आज कल्यूग में होनी थी, लेकिन कल्यूग में एक अवतार हुआ है, दूसरे के उपर अभी भी conflict है, बहुत सारे हिंदू मानते हैं कि कल्यूग की अवतार अभी तलक नहीं हुए और वो होंगे, कब होंगे, क्या कल्यूग की पराकाष्ठा न की ऐसी कोई स्थिती है ही नहीं, भगवान कभी अवतार लेकर जमीन पर नहीं आते हैं, ये हमारे बीच के महापुरुश होते हैं, आप एक छोटी सी बात बताईए, कोई अपनी उन्नती चाहता है या अवनती, जिस परमात्मा में, जिस इश्वर में ये पूरा ब्रह्मांड व्याप्त है, जिसका कोई आकार नहीं है, जो सरव्यापक है, सरवनियनता है, वो मात्र एक छोटे से एरिया को ठीक करने के लिए गर्भ की यातनाई जहलेगा, जनम लेगा, यहाँ आकर ये सब खेल रचाएगा, जब सबकुछ परमात्मा के ही हाथ में है, जब सबकुछ इश्वर के हाथ में है, रावन बनाना भी उसके हाथ में है, कंस बनाना भी उसके हाथ में है, तो वो पैदा क्यों करता है, जब वो पैदा करता है, तो उनको मारता क्यों है, यह कभी आपने सोचा है, ये तो एक फिल्मी स्टोरी लगती है जैसे एक हीरो पैसे देकर कुछ गुंडे पहले बेजता है बोलता है कि जाओ पहले सब कुछ नस्ट भरस्ट करो फिर मैं आगे तुमको आउंगा, कूट दूंगा, पीट दूंगा, मारूंगा, भगाउंगा मेरा इंप्रेशन जम जाएगा ये तो कुछ-कुछ है ऐसी बात लगती है तो हम कैसे सोच सकते हैं कि भगवान, मात्र, एक एरिया के लिए क्या सिर्फ भारत ही पूरी प्रत्वी के उपर है क्या भारत के लवा अन्यक्षेत्र यहाँ पर नहीं है क्या वहाँ पर लोग नहीं थे क्या वहाँ पर पापकर्म नहीं होते थे क्या वहाँ पर पापकर्म नहीं होते है तो अवतार की जो अवधारना है वो सिर्फ हमारे ही देश में क्यों दोस्तो आप इसको बड़ी आसानी से समझ सकते हो राम रहीम आज की स्थिति में आपके सामने पैदा हुई चीज़े आपी के सामने जेल भी गया क्या हुआ था उसने खुद को गुरु गोविन सिंग गोशित कर दिया था उन्हीं के जैसे वस्त्र पहन लिये थे एक लंबे समय पहले की बात है उसके उपर केस भी चला था लोगों ने उसके उपर केस भी कर दिया था तो ये हमेशा से होता हुआ आया है गुरु गोविन सिंग सहब हमारे ही बीच के एक व्यक्ति थे गुरु तेक बहादूर हमारे ही बीच के एक व्यक्ति थे गुरू हरकिशन सिंग हमारे बीच के एक व्यक्ति थे यहां तलकी वीर बंदा बहदुर हमारे ही बीच के व्यक्ति थे जहांसी की रानी, तात्या टोपे, भगत सिंग, चंदर शेकर राजाद, भायराजीव दिक्षित, सुभाष चंदर बोश, महरसी द्यानन सरस्वती यह हम सब के बीच के ही व्यक्ति थे क्या इनकी तेजस्विता में, इनके त्याग में किसी परकार की कोई कमी रही है क्या इन्होंने हमारे देश की रक्षा नहीं की क्या जब धर्म की हानी हो रही थी, तो इन्होंने उसके खिलाफ हत्यार नहीं उठाए क्या भगत सिंग हस्ते हस्ते फासी नहीं जूल गए क्या आपने आनबान की रक्षा के लिए पदमावती ने जोहर नहीं किया क्या आपने देश की रक्षा करते करते रानी लक्षमी भाई वीरगती को प्राप्त नहीं हुई क्या महर्शी देरान सरस्वती वैदिक सब्वेता को पुरह स्थापित करने के लिए वीरगती को प्राप्त नहीं हुए लेकिन किस ने उनको भगवान का अवतार का दर्जा दिया मुझे लगता है कि जिस प्रकार से गुरु गोविन सिंग सहाब को इतना लंबा समय गुजर चुका है तो हो सकता है हजार दो हजार साल के बाद आज की परिस्तियों को देखते हुए जो महापुरुष हो रहे हैं कोई आगामी भविश्य में इनकी कताएं सुनकर खुद को उनका अवतार गोशित कर देगा तो कौन आकर हजार साल पीछे देखने वाला है कि कौन हुआ था कौन नहीं हुआ था लेकिन ये अवतार वाद को चलाने के लिए पूरी एक टीम होती है जिनका पेट इसी अवतार वाद की कताओं को गागा कर भरता है आज इनसान को आज देखे आपको जिस परकार की स्टोरी चाहिए उसी परकार की स्टोरी आपको सुनाई जाती है अगर आप खुद में सोचे अगर आप अवतार वाद में विश्वास रखते हैं तो आज ही या तो आप बहुत धर्म को स्वीकार कीजिए या फिर इस अवतार वाद पर पुनहा विचार कीजिए पुनर निरिक्षन कीजिए कि इसके पीछे कोई जोल तो नहीं है कोई यूट तो नहीं है ये एक बहुत ही गहरा विशय है और आज के समय हमारा जो हिंदू सब्वेता जो सत्य सनातिन वैदिक धर्म जो था वो बहुत तरकशिल था लेकिन आज इसको इन्फ्लूएंस किया जा रहा है इसको इसलाम की पट्री पर लाया जा रहा है कि अगर कोई भी तरक करता है तो उसकी गरदन काट दो मैं इसके सखत खिलाफ हूँ मैं ही नहीं हमारा वैदिक धर्म इसके सखत खिलाफ है वेदों में तर्क वितर्क करने के प्रमाण दिये गए हैं दर्शनों में तर्क वितर्क करना सिखाया गया है हमारी पूरी सभ्यता की स्थापना ही तर्क वितर्क के आधार पर हुई है हम कैसे तर्क वितर्क को नकार सकते हैं ये तर्क वितर्क को नकारने की जो बात करते हैं वो आपके गुरू, पोप और पंडे हैं जो खुद धर्म को नहीं जानते और वो जो चाहते हैं कि हर तरीके से धर्म के नाम पर मोनोपोली सिर्फ हमारी चलती रहे वो आप लोगों को इंफ्लूएंस करते हैं और कहते हैं कि धर्म के बारे में अगर कोई कुछ भी कहता है उसकी गर्दन उतार दो, उसका विरोध करो, उसके साथ में मार बिटाई करो, आज आप पदमावती के खिलाफ खड़े हैं, पदमावती एक मुवी बन रही है, ऐ मेरे हिंदूओ, अगर तुम इसी तरीके से कभी पहले, ये पो अगवत कथा के खिलाफ खड़े हो चुके होते, तो आज हमारे धर्म कितनी अविनती न होती, आज हमारे धर्म की तरफ आँख उटा कर कोई देखने वाला न होता, लेकिन तुमने नहीं किया, तुम बड़े-बड़े पंडाल लगाते हो, भरे रस्ते पंडाल लगाते हो, पूरा रास्ता रोकर अपने गुरू को बठाते हो, और तुमारा गुरू क्या समझाता है तुमको, कि स्री कृष्ण जब जवान थे, जब वो जवान थे, तो वो गोपियों के कपड़े चुरा कर चले गए, और भागवत पुरान में लिखा हुआ है, वो चुरा कर गए, और जब इस्त्रियों ने कहा, गोपियों ने कहा, कि हमारे कपड़े वापस कर दो, तुरन कहा नहीं, तुम बाहर निकलो, और जब इस्त्रियों ने अपने अंग ढखे अपने हाथ से तुरन कहा, कि तुम्हारा मेरे परती समर्पन पूरा नहीं है, अपने हाथों को उपर खड़ा करो, तो बताओ है मेरे हिंदूओं, भागवत पुरान के अंदर इकनी गंदी बाते लिखी गई है भगवान श्रीकर्ष्ण के बारे में, और तुमने आस्तलक आवाज ने उठाई, आज तुम एक फिल्म के खिलाफ खड़े हो, ये तुम्हारी अवनती तुम्हारे खुल के विचारों के करण हुई है, अभी भी समय है, जाग जाओ, और अपने धर्म को तर्क के आधार पर, तर्क की कसोटी पर उसको कसो, और जो निकल कर आता है, उसको स्विकार करो, अत्वा बाते बहुत हैं, स्विकार करना ना करना आपके हाथ में हैं, किसी भी पोप के कहने से, किसी भी धर्म गुरु के कहने से, किसी बात को स्विकार मत करो, कॉशन करना सीखो, प्रशन करो, बीना अग्रेशन के, उसको तर्क के आधार पर जाचो, तब स्विकार करो, आज की बात में सिर जितना ही, सभी का धन्यवाद, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, ब चे कुछ